दीपावली के त्योहार की हर तरफ तेयारियां चल रही है और हर जगह इसका उससाह देखने को मिल रहा है हलाकि लगातार हो रही बारी से इसका रंग जरूर फीका नजरा रहा है लेकिन फिर भी परंपरा को निभाने के लिए हर कोई लगा हुआ है अमीरों का त्योहार कहलाने वाला दीपावली पर्व अगर कुछ गरीव और वंचित बच्चों की जीवन में उजाला कर दे तो उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता ऐसा ही कुछ प्रयास कुछ लोगों द्वारा समय समय पर किया जाता रहा है उसी के अंतरगत बेटमा से लगे गाउं खतेडिया सारंग में देखने को मिला जहां शास्किय प्रात्मिक विद्याले में शिक्षिका बाल किशोरी जामो द्वारा स्वयम के खर्चों पर इसकूल के बच्चों को फटा के वद्दियों का वितरन किया गया इस अवसर पर मुख्य अतिती के रूप में पत्रकार राजेंदर सूर्यवंशी, सुनिल मुनिया, विनो जाधो और राहुल देवडा उपस्तित रहें जिनोंने बच्चों को इनका वितरन कर दिपावली का महतो बताया पत्ठाकों के वितरन के बाद सभी के लिए स्वल पहार की भी विवस्ता जामो द्वारा रखी गई वहीं इसी तरह एक और आयजन मानो अधिकार एवं अपराद नियंतरन संगतन बेटमा द्वारा किया गया हर साल की तरह गरीब बच्चों के लिए दिवाली सेलिब्रेशन का कारेक्रम इस वर्ष भी रखा गया जिसका आयजन इस वर्ष भी गाउं शंकरपुरा बेटमा में रखा गया जिसमें गरीब बच्चों को मिठाई फल फ्रूट वो पठा के वितरन किये गए इस कारेक्रम में उपस्थिस संस्था से पदाधीकारी देपालपूर तसिल अध्यक्ष केशो शर्मा डॉक्टर सत्यपाल सिया ठाकूर सहीत पदाधीकारी एवं सदस्य से उपस्थिस थे बेटमा से राजेंद्र सूर्यवन्शी की रिपोर्ट इसके बारे में इनको जात्यारी देए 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 इसके बारे में इनको छोटे छोटे पच्चों को बताया गया और उनकी फुशियों को मत्ये में गर आज अटा के तरह इतरा निदी किये गए और मिठाई परवाया गया इस तरह से दिन आव भी सभी लोग निजूल कर बनाएं और जो भी अगर मन में बशाओ उसे मिठा करके खुशियों से मनाने के लिए प्रेइड किया गया सबी गच्चों को तो देने कांप नाजी अपका नाम मेरा नाम हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप